एक ऐसा शहर जो अपने रेगिस्तान और वहां की डेजर्ट सफारी के लिए जाना जाता है। यूएई का सबसे स्मार्ट शहर दुबई दुनिया भर में अरबपतियों की पसंद है, लेकिन इस समय शहर पर एक बड़ा संकट छाया हुआ है। यहाँ कुछ ही घंटों में इतनी जबरदस्त बारिश हुई कि देखते ही देखते बाढ़ के हालात बन गए। संयुक्त अरब अमीरात यूएई दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बनाने में तो कामयाब हो गया है, लेकिन मौसम की मार और बाढ़ के हालातों से निपटने में उसे मुश्किल हो रही है। जो तस्वीरें सामने आई हैं, उन्हें देखकर यह अंदाजा लगाना मुश्किल है कि ये वही दुबई शहर है जिसकी सड़कों पर फरारी लैम्बोर्गिनी जैसी सुपर कार्स दौड़ती है। जो अभी हालात है उनमें तो ये गाड़ियां आराम से डूब जाएं। बड़ा सवाल यही है कि आखिरकार क्यों इतने मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर के बावजूद यहाँ ऐसे हालात बन रहे हैं। जिस दुबई शहर को एक परफेक्ट प्लान सिटी माना जाता है, क्या वो शहर बारिश भी नहीं झेल सकता? एक थ्योरी ये भी है कि वहां की सरकार ने एक्सपेरिमेंट के तौर पर नकली बारिश करवाने की कोशिश की और अब उसी का असर है जो वहां पर बाढ़ के हालात बन गए हैं। इन सभी सवालों का हम आपको जवाब देंगे। मेरा नाम है शोकिन और आप देख रहे हैं sk_knowledge। तो आइए शुरू करते हैं। यूएई में सोमवार 15 अप्रैल की रात से बारिश शुरू हुई थी और 16 अप्रैल की शाम तक यहां बारिश के पिचहत्तर साल का रिकॉर्ड टूट गया। यहां जितनी बरसात साल भर में होती थी, उतनी बारिश महज 24 घंटे में ही हो गई। दुबई रेगिस्तान में बसा शहर है। यहां लोगों ने साल में एक हाथ बारी आसमान से पानी टपकता देखा था, लेकिन अब वो बारिश ही नहीं बल्कि बाढ़ का भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं। बारिश थमने का नाम न ले, बिजलियां कड़के और चारों तरफ घना अंधेरा छा जाए, ऐसा दुबई आज से पहले कभी नहीं देखा गया। बारिश के बाद सबसे चौंकाने वाली तस्वीर दुबई इंटरनेशनल Airport से सामने आई। एक वीडियो सामने आया है जिसमें एक एयरक्राफ्ट पानी को चीरते हुए आगे बढ़ता नजर आ रहा है। दुबई का ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट सबसे बिजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में गिना जाता है। यहां न सिर्फ दुबई आने वाले पैसेंजर लैंड करते हैं, बल्कि यूरोप और अमेरिका जाने वाले यात्री भी यहीं से अपनी कनेक्टिंग फ्लाइट पकड़ते हैं। जब बारिश हुई तो यहां के रनवे पर घुटने तक पानी भर गया और लिहाजा कई फ्लाइट्स डिले हो गई। वहीं अब ये तस्वीर देखिए, दुबई के बड़े बड़े मॉल्स में भी बाढ़ का पानी घुस गया है। आपको बता दूं कि इन मॉल्स में दुनिया का हर नामचीन फैशन ब्रांड मौजूद है, लेकिन बाढ़ बारिश ने इनका भी हाल बुरा कर दिया है। वहीं मॉल के बाहर लोगों की करोड़ों की लग्जरी गाड़ियां भी पानी में डूबी नजर आ रही है। स्थानीय प्रशासन ने स्कूल को ऑनलाइन क्लास पर जाने के लिए कह दिया है। वहीं दफ्तरों में वर्क फ्रॉम होम शुरू कर दिया गया है। जानने वाली बात यह भी है कि दुबई में कोई भी मानसून सीजन नहीं चल रहा है। वहां मानसून का सीजन होता भी नहीं है। वहां तो दो ही मौसम होते हैं, पहला गर्मी और दूसरा सर्दी। गर्मी का सीजन अप्रैल से अक्टूबर तक होता है और नवंबर से फरवरी तक सर्दी पड़ती है। वीडियो की शुरुआत में हमने सवाल किया था कि आखिरकार क्यों इतने मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर के बावजूद दुबई में बाढ़ के हालात बन गए हैं। आइए बताते हैं, जिस देश में मानसून का सीजन ही न हो, रेगिस्तान जैसा देश हो, बारिश की उम्मीद ही न हो, तो वहां की इमारतें भी बारिश के तौर तरीकों से नहीं बनाई गई है।
जो इमारतें हैं उनको बारिश को ध्यान में रखते हुए नहीं बनाया गया है। इतना दुरुस्त ड्रेन सिस्टम नहीं है कि बाढ़ को संभाल सके। जब इतनी चीजें, इतने बदलाव अचानक हो रहे हों तो सवाल उठना भी वाजिब है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने और वैज्ञानिकों की माने तो अचानक हुई बारिश को सरकार के क्लाउड सीडिंग प्रोजेक्ट का नतीजा बताया जा रहा है। दरअसल दुबई में पानी की कमी रहती है, ग्राउंड वाटर है, लेकिन इसके बावजूद पानी की कमी रहती है। इसलिए यहां की सरकार ने आर्टिफिशियल बारिश का सहारा लेने की सोची थी। जल सुरक्षा मुद्दों के समाधान के लिए 2002 में क्लाउड सीडिंग ऑपरेशन शुरू किया गया था। इस तकनीक के जरिए बादलों से ज्यादा बारिश कराने के लिए केमिकल का इस्तेमाल होता है और केमिकल्स को वायुमंडल में डाला जाता है, जिससे फिर बारिश होती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक दुबई में सीडिंग विमानों ने पिछले दो दिनों में सात मिशनों को अंजाम दिया और केमिकल्स की मात्रा में भी बदलाव किया गया था। नतीजन दुबई में सैलाब लाने वाली बारिश आई है या जबरन लाई गई। Artificial Rain ही दुबई की तबाही की वजह बनी हुई है। एक्सपर्ट्स की माने तो क्लाउड सीडिंग के कई फायदे हैं, लेकिन ज्यादा चिंता इसलिए होती है क्योंकि रेगिस्तानी इलाके में इतनी ज्यादा बारिश से जमीन धंस सकती है। साथ ही Flash Flood जैसी स्थिति भी आ सकती है और आ भी गई है। 16 अप्रैल को दुबई में जो बारिश आई वो प्राकृतिक थी या नकली, ये कहना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन दुबई सिटी में जो तबाही आई है वो असली है। तो दोस्तों, क्लाउड सीडिंग टेक्निक के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, हमें comment करके बताएं। ऐसी तमाम वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो। धन्यवाद।